हाय फ्रेंड्स, मैं प्रतीक पुरोहित एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज हम लोग डिस्कस करेंगे यूएन क्लॉज। यूएन क्लॉज का मतलब है United Nations Convention on Law of Seas. इसे लॉ ऑफ द सी के नाम से भी जाना जाता है। क्या है यूएन क्लॉज, किस तरह से यूएन क्लॉज साइन हुआ और क्या इसके प्रोविजंस हैं, इन सभी को हम इस वीडियो में वन बाय वन डिस्कस करेंगे। दोस्तों, जिस तरह से लैंड बाउंड्री जो स्थलीय सीमा है उसको कंट्री, सारे के सारे जो देश है दुनिया के, उनके संविधान के अकॉर्डिंग रेगुलेट किया जाता है, कंट्रोल किया जाता है, किया जाता है। तो जो पानी है, बेसिकली जो सीज है और ओशंस है, यानी कि जो समुद्र है, सागर है और जो महासागर है, उनके ऊपर कौन से देश का कानून लगेगा, उनके नीचे जो संसाधन है, जो रिसोर्सेज हैं, वो कौन से कंट्री के अंदर आएंगे, इसको लेके बहुत सारे देशों के बीच डिस्प्यूट था, कंट्रोवर्सी थी, विवाद था। तो यूनाइटेड नेशंस ने नाइनटीन सेवेंटीज में एक डिस्कशन डेलिब्रेशन शुरू किया कि किस तरह से इंटरनेशनल वाटर्स को कंट्रोल किया जाए, रेगुलेट किया जाए। और 12 से 14 साल के डेलिब्रेशन के बाद 1982, 1982 में यूनाइटेड नेशंस लेके आया यूएन क्लॉज को। यूनाइटेड नेशंस कोई भी ट्रीटी या एग्रीमेंट लेके आता है या कन्वेंशन लेके आता है, कोई भी संधि लाता है, तो लागू करने से पहले कुछ मिनिमम नंबर ऑफ कंट्रीज होते हैं जिनको उसे साइन करना होता है, रेटिफाई करना होता है। जो अब कंट्रीज, जो न्यूनतम देश है, वो इसको साइन कर देते हैं तो ये लागू कर दिया जाता है उन कंट्रीज में। यूएन क्लॉज के लिए मिनिमम कंट्रीज साठ, सिक्सटी रखे गए थे। 1982 से ये था ओपन फॉर रेटिफिकेशन, यानी कि सारे दुनिया के देश वन बाय वन इसको रीड करके साइन कर सकते थे। और 1994, 16 नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे, यानी कि 12 साल बाद 60 से ज्यादा देशों ने इसे रेटिफाई किया, साइन किया और यूएन क्लॉज लागू हो गया। यानी कि जो समुद्र है, सागर है, उसका पानी वाला जो एरिया है वो इस कन्वेंशन, इस लॉ के तहत जो है वो रेगुलेट किया जाता है, कंट्रोल किया जाता है। यूएन क्लॉज पे जाने से पहले देखते हैं हम इसे क्यों डिस्कस कर रहे हैं। तो आज से कुछ महीने पहले United United States of America, USA का एक शिप था जॉन पॉल जोन्स, वो इंडिया की टेरिटरी में आ चुका था, इंडिया के वाटर्स में एंटर कर चुका था। लक्षद्वीप, जैसा आप मेरे पीछे देख सकते हैं, लक्षद्वीप आइलैंड के पास आ गया था। तो वापिस उस समय इंडियन मीडिया में न्यूज रिपोर्ट्स पब्लिश हुई थी कि यूएसए इंडिया की ईईजेड एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में एंटर कर चुका है और बिना इंडिया की परमिशन के एंटर कर चुका है। यूएसए ने कहा था हमने जानबूझ के ऐसा किया है बिकॉज हम ये चेक करना चाहते हैं कि कहीं इंडिया यूएन क्लॉज को साइन करने के बाद उसका मिसयूज तो नहीं कर रहा है। ऐसा तो नहीं है कि इंडिया अपना एरिया बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, जितना उनको मिला हुआ है इस कानून के तहत उससे ज्यादा। ध्यान रहे, यूएसए ने UNCLOS को रेटिफाई नहीं किया, यानी कि यूएसए जो है वो इस कानून को नहीं मानता है, उन्होंने इसके जो भी कायदे कानून है उसको साइन नहीं कर रखा है, बट इंडिया ने UNCLOS को साइन कर रखा है। तो अब समझते हैं क्या है UNCLOS और किस तरीके से इंटरनेशनल वाटर्स को ये UNCLOS का जो कन्वेंशन है ये रेगुलेट करता है। तो देखें, सबसे पहले इसे समझने के लिए आपको कॉन्सेप्ट समझने होंगे। सबसे पहला कॉन्सेप्ट है बेस लाइन, जिसको कहा जाता है आधार रेखा। तो इसके अंदर बेस लाइन किसे कहा गया है? जो कोस्टल एरियाज हैं, जो तटवर्ती क्षेत्र दुनिया में सब जगहों पे कहीं पर भी है, वहां पे लो टाइड जब आता है तो वहां पे जो पानी का लेवल होगा, लो टाइड का पानी का जो लेवल होगा उसको कहा जाएगा बेस लाइन या फिर आधार रेखा। जहां तक लो टाइड का पानी आ रहा है वो बेस लाइन हो गया। बेस लाइन के पीछे वाला जमीन की तरफ का जो पार्ट है जिसे लैंडवर्ड साइड कहते हैं, यानी कि बेस लाइन हो गई, इसके एक तरफ वापिस समुद्र सागर है, सी है या ओशन है, पीछे की तरफ जमीन है, तो जमीन की तरफ बेस लाइन से जो एरिया है उस एरिया को कहा जाता है इंटरनल वाटर्स, आंतरिक जल, लैंड की तरफ है। ध्यान रहे, इंटरनल वाटर्स में जिस कंट्री की हम बात कर रहे हैं उस कंट्री का संविधान लागू होगा, सारे के सारे लॉज उसी देश के लागू होंगे जिसके हम इंटरनल वाटर की बात कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल हम इंडिया की बात कर रहे हैं तो इंडिया में जितनी बड़ी भी तट रेखा है, 7100 किलोमीटर के आसपास की हमारी कोस्ट लाइन है, 7100 किलोमीटर के आसपास, तो उसमें सब जगहों पे जो इंटरनल वाटर्स बनेगा लो टाइड की लाइन से पीछे वाला, हमारे इंडिया के लॉज उस पर लागू होंगे। दुनिया के कोई भी कंट्री का कोई जहाज बिना इंडिया की परमिशन से यहाँ पे एंटर नहीं कर सकता है। बेस लाइन से आगा, आगे जाएंगे 12 नॉटिकल मील्स तक, तो वो एरिया कहलाता है टेरिटोरियल सी। नॉटिकल मील जो है वो पानी में डिस्टेंस मेजर करने का तरीका है। एक नॉटिकल मील लगभग 1.85 किलोमीटर के बराबर होता है, यानी कि 12 नॉटिकल मील हो जाएगा अप्रोक्सीमेटली 22 किलोमीटर के अकॉर्डिंग। तो आधार रेखा से 12 नॉटिकल मील का जो एरिया है वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है टेरिटोरियल सी। टेरिटोरियल सी में क्या होगा? तो टेरिटोरियल सी में यहां पे जो लॉ चलेगा, जो कानून लागू होगा वो हमारा होगा, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कि इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं तो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन लागू होगा बेस लाइन से आगे 12 नॉटिकल मील की डिस्टेंस तक। यहाँ पे देखें एयर स्पेस, यानी कि हवा में भी एरोप्लेन्स वगैरह इंडिया की बिना परमिशन के लागू नहीं हो सकते हैं, इंडिया की परमिशन उनको लेनी कंपलसरी है। नेशनल एयर स्पेस हो गया पूरा इंडिया का। टेरिटोरियल सी वाले एरिया में पानी के नीचे जितने भी रिसोर्सेज हैं, जितने भी संसाधन हैं, वो सारे भी इंडिया के ही होंगे अगर हम इंडिया की बात कर रहे हैं तो।
क्लियर यहां तक? यानी कि कुल मिला के टेरिटोरियल सी बेस लाइन से 12 नॉटिकल मील का एरिया है और यहाँ पे आप जिस कंट्री की बात कर रहे हो उस कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन, उस कंट्री के लॉज लागू होंगे, पानी के नीचे भी, आकाश में भी। आकाश का मतलब क्या है? ना तो कोई एरोप्लेन उस देश से बिना पूछे उस एयर स्पेस में एंटर कर सकता है, ना ही कोई शिप या जहाज उस देश से बिना पूछे वहां एंटर कर सकता है। यहाँ पे एक टर्म होता है इंटरनेशनल लॉ में इनोसेंट पैसेज, उसकी परमिशन होती है। इनोसेंट पैसेज का मतलब क्या है? किसी देश के वेसल्स वगैरह यहाँ पे एंटर तभी कर सकते हैं जब वो सामने वाले कंट्री की पीस या सिक्योरिटी को डिस्टर्ब नहीं करें, यानी कि शांति और सुरक्षा बनाए रखें। जितने भी उनके रेडार्स वगैरह हैं उन सबको वो बंद कर दें और यहाँ पे एंटर करें परमिशन के बाद। यह कहलाता है इनोसेंट पैसेज। तो राइट टू इनोसेंट पैसेज का यहाँ पे अधिकार है दूसरे देखो देशों को, पीस सिक्योरिटी पे वो किसी भी तरीके का डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए। आगे का एरिया देखेंगे, बेस लाइन से लगा के 24 नॉटिकल मील तक या फिर टेरिटोरियल सी से लगा के 12 नॉटिकल मील का जो एरिया है, आप यहां से देख सकते हैं तो 12 और 12 24, और अगर यहीं से देखेंगे टेरिटोरियल सी से तो सिंपल 12 नॉटिकल मील का जो एरिया है that is known as contiguous zone. अब कॉन्टिजुअस जोन क्या है? कॉन्टिजुअस जोन वो एरिया है, सबसे पहले ऊपर देखें जो एयर स्पेस है वो अब इंटरनेशनल हो चुका है, यानी कि एरोप्लेन्स वगैरह कोई भी कंट्री के यहाँ पे एंटर कर सकते हैं, आपको परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। यहां तक तो उस पर्टिकुलर देश का एयर स्पेस था जिसके हम बेस लाइन से मेजर कर रहे हैं, बट इसके आगे टेरिटोरियल सी के आगे का एरिया इंटरनेशनल एयर स्पेस है, कोई भी कंट्री के एरोप्लेन्स वगैरह यहाँ पे फ्लाई कर सकते हैं। मगर इसमें ध्यान रहे जो ये एरिया है पानी के ऊपर चार मामलों में कानून इसी देश के लगेंगे। कौन से चार मामले हैं? पॉल्यूशन रिलेटेड लॉज यानी कि प्रदूषण, इमिग्रेशन रिलेटेड लॉज हो, कोई एंटर हो रहा है, एग्जिट कर रहा है, कोई आना चाहता है, कस्टम यानी कि सीमा शुल्क के कानून हो, और टैक्स यानी कि टैक्स, कस्टम्स, ये दो, और बाकी के दो आ जाएंगे इमिग्रेशन और पॉल्यूशन। इन चार मामलों में उसी कंट्री के लॉज लागू होंगे जो कंट्री के बेस लाइन के आगे आप कॉन्टिजुअस जोन की बात कर रहे हो। हम इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं तो मान लीजिए इंडिया का बेस लाइन है, तो इस एरिया में इन चार मामलों में इंडिया के लॉज लागू होंगे। इस एरिया में ऊपर वाला जो एरिया होगा यानी कि हवा आकाश वाला एरिया, वो किसी देश का नहीं है, वहां पे सारे कंट्रीज के एरोप्लेन्स वगैरह अलाउड होते हैं। और कॉन्टिजुअस जोन के आप आगे जाएंगे, बेस लाइन से शुरू करके 200 नॉटिकल मील तक का जो एरिया है, बेस लाइन से 12 टेरिटोरियल सी, बेस लाइन से 24 कॉन्टिजुअस जोन और बेस लाइन से लगा के 200 नॉटिकल मील तक का जो एरिया है that is known as EEZ, exclusive economic zone. EEZ में क्या है, ऊपर आप देख सकते हैं इस एरिया से आगे ये पूरा इंटरनेशनल एयर स्पेस है, मगर पानी के नीचे वाला जो एरिया है, सी बेड वाला जो एरिया है, सब सॉइल वाला जो एरिया है, वहां पे रिसोर्सेज का एक्सप्लोरेशन करना हो, एक्सप्लोइटेशन करना हो, आपको एनर्जी प्रोड्यूस करनी हो पानी के थ्रू, जियोथर्मल एनर्जी के थ्रू, टाइडल एनर्जी के थ्रू, कुछ भी करना हो, इसी कंट्री का राइट होगा, इसी देश का अधिकार होगा।
बाकी यहाँ पे किसी भी तरीके की रोक टोक नहीं होगी दूसरे कंट्रीज पे। तो ध्यान रहे, ये एरिया कहलाता है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन EEZ। कहां से कहां तक है? From baseline to 200 nautical miles. ये पूरा जो UNCLOS कानून बनाया गया है, इन इंटरनेशनल वाटर्स में कंट्रीज की लड़ाई नहीं हो पानी को लेके कि किसका देश जो है वो कहां तक यूज कर सकता है रिसोर्सेज को, उसके लिए बनाया गया है। तो डिमार्केशन कर दिया गया है territorial sea, contiguous zone, exclusive economic zone. जो भी आर्थिक गतिविधियां होंगी इस एरिया में वो वही कंट्री करेगा जिसके बेस लाइन से आप मेजर कर रहे हैं। इसके आगे वाला जो एरिया EEZ के आगे वाला, इसको हाई सीज का एरिया कहा जाता है। हाई सीज का एरिया जो है ये सबका कॉमन होता है, कोई भी कंट्री का यहाँ पे किसी भी तरीके का अधिकार नहीं है। देश अगर चाहें तो मिल के यहाँ पे एक्सप्लोरेशन एक्सप्लोइटेशन कर सकते हैं रिसोर्सेज का, आपस में इन फाइटिंग या लड़ाई यहाँ पे अलाउड नहीं होती। इस तरह से इंटरनेशनल वाटर्स को UNCLOS जो कानून है 1982 में जो ओपन हुआ सबके लिए साइन करने के लिए और 1994 में जो लागू हुआ वो इनको रेगुलेट करता है। ध्यान रहे, India is a signatory to UNCLOS, Bharat ने साइन कर रखा है बट यूएसए ने साइन नहीं कर रखा है इंटरनेशनल वाटर्स को जो रेगुलेट करता है कानून उसे। अब इसमें एक टर्म और आ जाता है कभी-कभी जिसे कहा जाता है आर्किपेलाजिक वाटर। आर्किपेलाजिक वाटर उसको समझें, एक टर्म है जिसे कहा जाता है आर्किपेलाजो। आर्किपेलाजो टर्म का मतलब होता है ग्रुप ऑफ आइलैंड्स। बहुत सारे छोटे-छोटे आइलैंड्स, छोटे-छोटे द्वीप अगर एक साथ हों एक आसपास, जैसे इंडोनेशिया वाला एरिया है, फिलीपींस वाला एरिया है, तो उनको आर्किपेलाजो कहा जाता है। वहां पे किस तरह से ये सारी बाउंड्री डिफाइन होगी, तो क्या किया जाता है, वहां पे जो सारे आइलैंड्स होते हैं छोटे-छोटे, उनकी आउटर बाउंड्री जो बाहरी सीमा होती है उनको जोड़ते हुए एक इमेजिनरी लाइन बना दी जाती है, एक काल्पनिक रेखा बना दी जाती है, और वो लाइन जो भी लाइन जिस एरिया तक निकलेगी उसके अंदर वाला एरिया क्या कहलाता है, उनका टेरिटोरियल सी कहलाता है, यानी कि उसके अंदर उनका पूरा का पूरा राज चलता है। तो ये कॉन्सेप्ट है United Nation Convention on Law of Seas का। वर्ल्ड ज्योग्राफी हो, इंडियन ज्योग्राफी हो, ये टर्म बार-बार सुना जाता है, पढ़ा जाता है और अलग-अलग एग्जाम्स में पूछा भी जाता है। तो उम्मीद करता हूं आप सभी लोगों के लिए UNCLOS का टॉपिक और जो इसके अलग-अलग टर्म्स हैं, बेस लाइन क्या है, internal waters, territorial sea, contiguous zone, exclusive economic zone और हाई सी, और साथ-साथ आर्किपेलाजिक वाटर, यह सारे टर्म सभी के लिए क्लियर होंगे। धन्यवाद, थैंक यू सभी का।
Please like, share, subscribe Digital Tyari.